दोस्तों क्या आपने कभी सुना है कि हजारों साल पहले का एक योधा आज भी इस धर्ती पर भटक रहा है एक ऐसा योधा जिसे मृत्यू नहीं छू सकी महाबहारत का सबसे बड़ा रहसी अस्वत्थामा कहते हैं जो आज भी जीवित है अपनी असीम पीड़ा के साथ है अनंतिकाल तक चलने वाले स्राप के अधीन पर क्या ये सिर्फ एक कथा है या इसके पीछे छिपा है कोई कहरा सत्यू दोस्तों इस वीडियो में हम आपको अस्वत्थामा की अमर्ता के उस रह सिसे रूबुल कराएंगे जो आज भी इतिहास के पन्नों में छिपा है क्या सच में अस्वत्थामा आज भी इस दुनिया में भटक रहे हैं जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी के पर्मुख योधाओं में से एक थे उनके पिता महान गुरू द्रोडा चारी थे जो कवरो और पांडव दोनों के गुरू थे और उनकी माता का नाम क्रेपि था जो किरपा चारी की बहन थी अस्वत्थामा को सिव का अवतार माना जाता था और उन्हें अमरता का वर्दा सानप्राथ था अस्वत्थामा परोव की तरफ इसलिए थे क्योंकि उनके पिता द्रोडा चारी ने कवरो के लिए युद्ध में हिस्सा लिया था यदप द्रोडा चारी में दोनों परोव और पांडव को समान रूप में सिच्छा दी थी लेकिन युद्ध में उन्होंने कवरों की तरफ से युद्ध करने का निरड़ाय लिया क्योंकि वह कवरों के राजा दुर्योधन के प्रतिवफादार थे चुकि अस्वत्थामा अपने पिता के प्रति अत्यधिक निष्ठावान थे उन्होंने भी कवरों का पच लिया पांडवों से कोई बेक्तिकत दुस् बना दिया महा भारत के युद्ध के बाद कौरों की सेना का बिनास हो चुका था लेकिन एक ऐसा योध्या था जो इस युद्ध के बाद भी जीवित रहा जिसे अस्वत्थामा कहते हैं उसने युद्ध के अंतिम दिन एक ऐसा प्राध किया जिसने उसे शरापित बना दिय अस्वत्हामा ने भग्वान स्रीक्रेष्ण के कहने पर अपनी गलती मानी परन्तु स्रीक्रेष्ण भग्वान ने उसे एक ऐसा श्राप दिया जिससे वा मृत्यु को प्रात नहीं हो सकेगा अब सवाल या उर्ता है कि आश्वत्तामा आज भी जीवित है कि आवा अमर है कुछ कहानियों के अनुसार आश्वत्तामा आज भी धर्ति पर भठक रहे हैं अपनी अमरता का बोज धोते विये कहां जाता है कि उत्तर प्रदेश के एक मंदिन में उन्हें आज भी देखा गया जहां वे रोजाना पूजा करने आते हैं उनके माथे पर सदियों पुराना गहाओ आज भी ताजा है जो कभी भरता नहीं क्या या सच है या फिर सिर्प एक मिथाग इतिहाज के पन्नों में छिपा या रहे सी आज भी अनसुर्जा है कुछ लोगों का मानना है क्या स्वाथ थामा के दर्शन किसी पीराने में गहरी रातों में होते हैं लेकिन हर बार जब कोई उन्हें देखने की कोशिस करता है तो वो आचानक गायब हो जाते हैं आज भी लोगों के मन में गूंजता है और साइध हमेशा गूंजता रहेगा सवाल का जवाब पाने के लिए कई संत और विद्वान सालों से तपस्या और सोध कर रहे हैं एक योध्धा जिसका चहरा समय की मार से ठक चुका है लेकिन उसकी आखों में वह ज्वाला आज भी वैसी ही है कुछ कथाओं के अनुसार एक बार हिमाले की गुफा में तपस्या कर रहे एक साधू ने उन्हें देखा साधू ने दावा किया कि अस्वत्थामा ने उससे समवाद किया और बताया कि वह अब भी अपने पापों का प्रैस्चित कर रहे हैं कहा जाता है कि अस्वत्थामा के सरीर से बहता खून कभी नहीं रुकता और उनकी पीड़ा उन्हें अमरता का सबसे बड़ा विसाप बना तुकी है। बैग्यानी किसे केवल एक मिठक मानते हैं। लेकिन जिन लोगों ने उन्हें देखा है उनकी आखों में आज भी उस भाय और विसमय की च्छवी बने वी है। तो क्या अस्वत्थामा सच में अमर हैं। क्या वो आज भी अपने स्राप का बोज उठाए हमारे बीच कहीं छीपे हुए हैं। या एक ऐसा रहसी है जिसका उत्तर सायद ही कभी पूरी तरह से सामने आ पाए। लेकिन जब तक या रहसी जीवित है तब तक कहानियां और क्युदंतियां इस अमर योध्धा के इर्द गिर्द गड़ी जाती रहेंगी। आंतिता या कहानी हमें एक गहरे सती से रूबरू कराती है कि हर बड़ा कर्म चाहेवा अच्छा हो या बुरा अपने पीछे एक अमिट छाप छोड़ता है। यही है महा भारत का सबसे बड़ा और अनसुलजा रहे से अस्वत थामा की अमरता। क्या वह वास्तों में अमर हैं। क्या वे आज भी इस दुनिया में कहीं भटक रहे हैं। या सवाल साथ सदियों तक अनुत्तरित रहेगा। लेकिन एक बाग तो सत्ती है। इस रहे सिने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। हो सकता है आने वाले किसी और वीडियो में हम आपको महा भारत के किसी और गहरे रहसी से रूबुरू कराएं। जिसे बारे में सायद ही बहुत कम लोग जानते हो। दोस्तों अब लास्त में आप से पूछ रहे हैं कि क्या आप अ जास्त मजबुरू आता ना दोस्त में हूब लाएं। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो